नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel GK with RK में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग झारखंड सामान्य ज्ञान के 20 बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न को देखने वाले हैं। और दोस्तों ये सारे प्रश्न सेलेक्टेड हैं और आपके जेएसएससी की किसी भी तरह की परीक्षा है उसके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों वीडियो को बिना स्किप किए आप अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि हो सकता है इन 20 प्रश्नों में से कोई प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जाएँ। तो दोस्तों चलिए हम लोग शुरू कर लेते हैं पहला प्रश्न से। तो देखिए हमारा जो पहला प्रश्न है, झारखंड के पहले मुख्यमंत्री कौन से राजनीतिक दल के थे? तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों प्रश्न ये। तो झारखंड के जो पहले मुख्यमंत्री थे वो कौन से राजनीतिक दल दल से थे? तो देखिए इसका जो सही उत्तर है ऑप्शन ये है, भारतीय जनता पार्टी। अच्छा दोस्तों ये तो पार्टी से संबंधित प्रश्न आया, यदि पूछा जाए कि झारखंड के प्रथम जो मुख्यमंत्री थे वो कौन बने थे, तो वो बने थे बाबूलाल मरांडी। तो दोस्तों आपको ये भी याद रखना है। और आपको एक प्रश्न और पूछा जा सकता है कि जो बाबूलाल मरांडी जो झारखंड के पहले मुख्यमंत्री बने थे वो किस विधानसभा क्षेत्र से आते थे? तो दोस्तों हालांकि ये प्रश्न आपको आगे मिल जाएगा, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इस, इस तरह के बहुत सारे सेलेक्टेड प्रश्न भी आपको इसमें देखने को मिलेंगे। तो चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं, झारखंड के तीसरे मुख्यमंत्री किसे नियुक्त किया गया था? तो देखिए पहले मुख्यमंत्री तो बाबूलाल मरांडी थे, अब यहाँ पे पूछा जा रहा है तीसरे मुख्यमंत्री के बारे में। तो देखिए तीसरे जो मुख्यमंत्री बने थे शिबू सोरेन बने थे। अच्छा पहला और तीसरा हम लोगों ने जान लिया, अब प्रश्न उठता है कि दूसरा मुख्यमंत्री कौन बने थे? तो ये भी जानना आपको बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हो सकता है दूसरे मुख्यमंत्री के बारे में प्रश्न पूछा जाए। तो दूसरा मुख्यमंत्री जो बने थे अर्जुन मुंडा बने थे, तो आप इसको ध्यान में रखिएगा। ये दो नंबर वाले मुख्यमंत्री बने थे, ये तीन नंबर में, और एक नंबर में जो बने थे वो बने थे बाबूलाल मरांडी। क्योंकि दोस्तों ऑप्शन से भी आप काट सकते हैं। देखिए मधु कोड़ा बाद में मुख्यमंत्री बने थे और हेमंत सोरेन तो कल के मुख्यमंत्री हैं। तो अर्जुन मुंडा और शिबू सोरेन में ही आपको छांटना था। तो दो नंबर में अर्जुन मुंडा है, तीन नंबर में शिबू सोरेन है, एक नंबर में बाबूलाल मरांडी है। अगला प्रश्न देखते हैं, झारखंड के उस गवर्नर का नाम बताइए जिसने 2013 में जेसीए क्रिकेट स्टेडियम का उद्घाटन किया। तो दोस्तों 2013 में जेसीए स्टेडियम जो क्रिकेट का स्टेडियम है रांची में, उसका उद्घाटन किया था। उस टाइम के जो गवर्नर थे, उस टाइम के जो राज्यपाल थे झारखंड के, वो कौन थे? तो सही उत्तर है सईद अहमद, ऑप्शन ये यहाँ पर सही है। और बात करें कि अभी वर्तमान में झारखंड के राज्यपाल कौन है, तो अभी हैं द्रौपदी मुर्मू, और मुख्यमंत्री तो सबको पता है हेमंत सोरेन जी हैं। चलिए अगला प्रश्न हमारा है, झारखंड राज्य में पशु को धोया जाता है और उसकी पूजा की जाती है निम्नलिखित त्योहारों में से किसमें? तो इसमें से कौन सा त्यौहार है चार ऑप्शन में से जिसमें पशु को धो करके उसकी पूजा की जाती है? तो देखिए ये जो सही उत्तर है सोहराई है, ऑप्शन बी यहाँ पर इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न हमारा है, झारखंड में पहाड़ों की रानी के नाम से कौन सा शहर मशहूर है? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है और ये प्रश्न बार बार रिपीट किए जाते हैं। तो सही उत्तर है ऑप्शन बी नेतरहाट। नेतरहाट को पहाड़ों की रानी के नाम से जाना जाता है या फिर पहाड़ों की मल्लिका इसको आप कह सकते हैं। और आपको बता दें दोस्तों कि झारखंड में सबसे अधिक जो ठंडा पड़ती है, ठंडा प्रदेश जो है, उसका भी आंसर नेतरहाट ही है। तो आप ये नेतरहाट से दो प्रश्नों को जरूर याद रखिएगा।
अगला प्रश्न हमारा है, झारखंड में कितने मुख्य नदियाँ बहती हैं? तो झारखंड में मुख्य नदियाँ जो बहती हैं वो बहती हैं आठ। ऑप्शन सी यहाँ पर सही है। अब आपके मन में सवाल आ रहा, आ रहा होगा कि यार चार पाँच ही तो नदियाँ हैं झारखंड में जो मुख्य हैं, लेकिन आठ ये मास्टर बोल रहा है तो पगला गया है। लेकिन आपको हम इसका नाम बता देते हैं आठों का, आप एक बार नोट कर लीजिएगा। तो यहाँ पे देखिए आठों मुख्य नदियाँ जो हैं दामोदर है, बैतरणी है, गंगा, बराकर, अजय, सोन, दक्षिणी कोयल और स्वर्णरेखा। ये झारखंड की आठ आठ जो है सो मुख्य नदियाँ हैं। तो आप आठों मुख्य नदियों के बारे में आप नाम याद रखिएगा, ठीक है। कितने मुख्य नदियाँ बहती है झारखंड की, तो ये तो ये जो आठ मुख्य नदियाँ हैं ये बड़ी नदियाँ हैं झारखंड की। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, झारखंड के पूर्व में कौन सा राज्य स्थित है? तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है और झारखंड के पूर्व में जो राज्य स्थित है वो है पश्चिम बंगाल। ऑप्शन ये यहाँ पर सही है। अच्छा दोस्तों, पश्चिम बंगाल से संबंधित एक प्रश्न और पूछा जा सकता है कि झारखंड के कितने जिले के बॉर्डर पश्चिम बंगाल से लगते हैं? तो आपको बताते हैं कि झारखंड के दस जिले ऐसे जिले हैं जो पश्चिम बंगाल के बॉर्डर से सटे हुए हैं, ठीक है। और यदि बिहार की हम बात करें तो देखिए बिहार भी एक ऐसा राज्य है जिससे झारखंड के दस जिले जो है सो अपनी बॉर्डर को साझा करते हैं। तो ये पश्चिम बंगाल और बिहार ये दोनों दस दस जिले लगे हुए हैं झारखंड से, ठीक है, झारखंड के। तो आप इसको जरूर ध्यान में रखेंगे। अगला प्रश्न है, टाटा नगर को और किस नाम से भी जाना जाता है? तो टाटा नगर का और जो नाम है वो है जमशेदपुर। ऑप्शन ये यहाँ पर सही उत्तर है। अच्छा, ये टाटा नगर या जमशेदपुर किस जिले के अंतर्गत आता है? तो ये आता है पूर्वी सिंहभूम जिले के अंतर्गत। अच्छा, पूर्वी सिंहभूम और पश्चिमी सिंहभूम से एक प्रश्न पूछा जाता है कि पूर्वी सिंहभूम और पश्चिमी सिंहभूम कब अलग अलग जिले बने? तो आपको बता दें, इससे यदि संबंधित प्रश्न आपको पूछा जाए कि कब अलग अलग जिले बने पूर्वी और पश्चिमी सिंहभूम, तो ये बने हैं उन्नीस सौ नब्बे ईस्वी में। पहले सिर्फ और सिर्फ सिंहभूम इसका नाम था, लेकिन इसको दो भाग में बांट दिया गया, पूर्वी और पश्चिमी सिंहभूम, ठीक है। तो टाटा नगर को और किस नाम से जाना जाता, जाना जाता है? तो जमशेदपुर के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न है, झारखंड की वार्षिक औसत तापमान क्या है? तो देखिए झारखंड की जो वार्षिक औसत तापमान है वो है बत्तीस डिग्री सेल्सियस। ऑप्शन ये यहाँ पर सही है। अगला प्रश्न है 2011 की जनगणना के अनुसार झारखंड का ग्रामीण लिंगानुपात क्या है? तो 2011 की जनगणना के अनुसार झारखंड का ग्रामीण लिंगानुपात जो है नौ सौ उनचालीस है। सिर्फ आप यहाँ पे ध्यान रखिएगा, ग्रामीण लिंगानुपात के बारे में पूछा जा रहा है, ठीक है। तो ग्रामीण के बारे में पूछा जा रहा है तो नौ सौ उनचालीस है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, मुगल काल में झारखंड को किस नाम से जाना जाता था? तो देखिए मुगल कालीन जो झारखंड थी उस टाइम में जो झारखंड का जो नाम था वो था कुकरा। ऑप्शन ये यहाँ पर सही उत्तर है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, सूरजकुंड का गर्म पानी का स्रोत झारखंड के किस जिले में स्थित है? तो देखिए एक गर्म पानी का कुंड है जिसका नाम है सूरजकुंड, और ये किस जिले में स्थित है? तो ये स्थित है हजारीबाग जिले में। ऑप्शन ये यहाँ पर सही है। हजारीबाग से चालीस बयालीस किलोमीटर की दूरी पर ये स्थित है, तो आप इसको जरूर ध्यान में रखिएगा।
चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, झारखंड में लौह इस्पात के उत्पादन की शुरुआत किस वर्ष से हुई थी? तो देखिए झारखंड में लौह इस्पात की जो शुरुआत हुई थी, इसका जो निर्माण होने का जो प्रक्रिया शुरू हुआ था वो शुरू हुआ था उन्नीस सौ तेरह ईस्वी में। हालांकि फैक्ट्री को जो स्थापना किया गया था वो उन्नीस सौ सात ईस्वी में किया गया था, लेकिन इसमें उत्पादन का क्रिया उन्नीस सौ तेरह में चालू हुआ। और यही टाटा जो है, टाटा जी ने, रतन टाटा ने इसका जो है सो इनके पूर्वज जो है इनका निर्माण किए थे, जमशेद जी टाटा ने। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, बिरसा मुंडा का जन्म कहाँ हुआ था? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। बिरसा मुंडा का जन्म हुआ था उलीहातू गांव में। अगला प्रश्न है, झारखंड राज्य बनने के बाद इसमें कितने नए जिले जोड़े जा चुके हैं? तो झारखंड राज्य जब दो हज़ार ईस्वी में बना था, पंद्रह नवंबर दो हज़ार में, तो उस टाइम जो जिलों की जो संख्या थी वो थी अठारह, लेकिन अभी वर्तमान में कितने जिले हैं? चौबीस जिले हैं। तो कितने जिले अभी तक जोड़े जा चुके हैं? छः जिले अभी तक जोड़े जा चुके हैं। तो ध्यान रखना है आपको, ऑप्शन बी यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला प्रश्न हमारा है, झारखंड के पहले मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी झारखंड के किस निर्वाचन क्षेत्र से आते थे? बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो बाबूलाल मरांडी झारखंड के पहले मुख्यमंत्री थे जो बीजेपी पार्टी से थे, लेकिन इनका निर्वाचन का जो क्षेत्र था वो कौन सा था? सही उत्तर है ऑप्शन ए, रामगढ़ क्षेत्र से ये निर्वाचित होकर के आए थे। अगला प्रश्न देखते हैं, गिरिडीह जिला झारखंड के किस जिले से कटकर बना है? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। और गिरिडीह जिला जो है हजारीबाग जिले से कट करके बना है। अच्छा, आपसे यदि एक प्रश्न पूछा जाए कि ये कब बना है अलग जिला हजारीबाग से कट के, तो ये बना है उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में हजारीबाग से कट करके अलग जिला, ध्यान रखना है। अगला प्रश्न है, झारखंड राज्य में लगभग कितने गांव मौजूद हैं? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। और झारखंड राज्य में जो गाँवों की जो संख्या है लगभग में है वो बत्तीस हज़ार छः सौ पंद्रह, ऑप्शन बी यहाँ पर सही है। आंकड़ा इधर उधर हो सकता है क्योंकि इसमें लगभग में आ, आ, बताया जा रहा है आपको आंसर, ठीक है, लेकिन यदि आपको प्रश्न ऐसा पूछा जाए तो आपको आंख मूंद के ऑप्शन बी यहाँ पर सही कर देना है। बत्तीस हज़ार छः सौ पंद्रह झारखंड में गाँवों की संख्या है। अगला प्रश्न है, बोकारो शहर किस नदी के तट पर बसा है? तो दोस्तों बोकारो जो शहर है वो बसा है दामोदर नदी के तट पर, ऑप्शन ये यहाँ पर सही है। एक प्रश्न आपको पूछा जा सकता है, टाटा नगर या फिर जमशेदपुर किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो वो है स्वर्ण रेखा नदी, ऑप्शन ये स्वर्ण रेखा नदी के किनारे जो बसा है टाटा नगर बसा है और बोकारो शहर दामोदर नदी के किनारे बसा हुआ है। अगला प्रश्न हमारा है, झारखंड में सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? तो झारखंड का जो सबसे ऊंचा जलप्रपात है वो है लोध या फिर बूढ़ा घाघ जलप्रपात, ऑप्शन सी यहाँ पर सही है। बूढ़ा घाघ आपके पास लिखा हुआ आएगा, फिर लोध लिखा हुआ आएगा, तो लोध या बूढ़ा घाघ जलप्रपात जो है सबसे ऊंचा जलप्रपात है। यदि हम बात करें इसकी ऊंचाई के बारे में तो देखिए इसकी ऊंचाई जो है चार सौ अड़सठ फीट है, ठीक है। और ये किस जिले में है? तो ये लातेहार जिले में स्थित है और ये झारखंड की सबसे ऊंचा जलप्रपात है। तो दोस्तों झारखंड के बीच हम लोगों ने बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न को देखा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए और इस तरह के वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को gk with rk को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। Thank you, मिलते हैं फिर किसी दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए बाय।